देश में आए दिन कोरोना केस बढ़ते देखे जा रहे हैं। सभी राज्यों में कोरोना अपने पैर पसार रहा है और पिछले दिनों Karnataka में कोरोना केसेस में अचानक ही उछाल देखा गया। लेकिन इसी बीच एक खबर सामने आई है जो चिंता बढ़ाने वाली कही जा सकती है। Karnataka की राजधानी Bengaluru में एक समस्या खड़ी हो गई है। दरअसल यहाँ हुआ कुछ यूं है कि 3,338 कोरोना पॉजिटिव पेशेंट लापता हो गए हैं। आप सही सुन रहे हैं, ये हम नहीं कह रहे हैं बल्कि खुद प्रशासन ने इसकी जानकारी दी है और जानकारी देते हुए बताया कि लोग जब टेस्टिंग के लिए जाते हैं तो अपना सही पता और नंबर नहीं देते हैं और इसी के चलते अब 3,300 से ज़्यादा लोगों को ट्रेस नहीं किया जा पा रहा है। आपको बता दें कि फ़िलहाल Karnataka में कोरोना के जो मामले सामने आ रहे हैं उनमें से आधे से ज़्यादा केस अकेले Bengaluru में ही है। ऐसे समय में ये बात सामने आना कि 3,300 से ज़्यादा पॉजिटिव पेशेंट की प्रशासन के पास कोई जानकारी नहीं है, ये बात थोड़ी चिंताजनक है। बढ़ते कोरोना वायरस को देखते हुए Karnataka में हर रविवार को लॉकडाउन लगाने का फैसला किया गया है। वहीं Bengaluru में तो एक सप्ताह का लॉकडाउन लगाया गया था जो 22 जुलाई को ही खत्म हुआ है। Karnataka में अब तक कोरोना के आंकड़े लगातार बढ़ते हुए देखे जा रहे हैं और कोरोना केसेस की संख्या में देश में महाराष्ट्र, तमिलनाडु और दिल्ली के बाद Karnataka चौथे नंबर पर है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.